हेलो फ्रेंड्स आज का अमारे हैं मोस्ट इंपोर्टेंट कोईश्चन है वो है फाइव ये प्लान ये कमेंटी हेल्थ नर्सिंग में जो सीरीज चल लही है उसी में ये कंटिन्यू है ये फाइव ये प्लान क्या होता है ये एक फ्रेंबर्क है मतलब किसी भी कंट्री में उसमें जो पॉलिस चलनी है जो प्रोसीजर होने है जो प्रोग्राम है वो कंट्री को कैसे डवल अब किया जा सके इस फाइव ये प्लान में यही बताया गया है जो हमारा फर्स्ट फाइव ये प्लान है वो कब आया था और पांस पांस साल तक चला यह 1956 में इसमें क्या क्या हुआ था इसको फर्स्ट फाइव प्ला नाम से जानते हैं सिंस दा टाइम ओप इंडिपेंडेंस इंडिया कंसंट्रेटिड मैंली दा ब्रिंगिंग एवाउट फास्ट और बैलेंस एकोनोमिक डवलपमेंट उस ताइम पर क्या हुआ था कि इंडिया वो इंडिपेंट बनी हुई थी उस ताम हमें फ्रीडिंग मिली थी इसलिए वहां में जो पंडि जवालना नहरू थे वह फर्स्ट हमारे प्राइम मिनिस्टर थे जो नहोंने आठ दिसंबर उन्नीस सो क्यावन में इस फास्ट फाइव यर प्लान को बनाया था एट टेट टोटल ऑप 206.8 बिलियम एलोकेटिट इन फर्स्ट फाइव यर प्लान फोर डबलपिंग मोडिफाइंग वारियस सेक्टर जो वहां पर टोटल जो इन्वेस्मेंट किया था उन्होंने कितना किया था 206.8 बिलियम ठीक है इतने सारे वहां पर जो यह बजट था वह डबलपिंग के लि फाइव फाइव यह प्लान का Serve ре ludzie कार था इंपर फाइंशेटर था इस्टेम को मतलब और ज्यादा उसको फिया जा से के प्रोग्रेस और activity development program और उस program को और ज्यादा development किया जा सके active किया जा सके to initiate measures and social justice a wider scale जो आपर social justice है उसको measure किया जा सके बड़े पैमाने पे to establish relevant administer change for development purpose जो हमारा development है वो उसको change किया जा सके पहले slow चल रहा और उसको मतलब और तेज़ किया सके उसमें जल्दी develop हम कर सकें इसलिए यह program चलाया गया था मैंने आप एक shortcut बनाया है first five year plan को आप बहुत मतलब इतना याद इसके बाद हमारा आएगा next five year plan जो 1956 से कब तक चला 1964 तक नहीं नहीं 61 तक 1956 से नाइटी कि यह five year का होता है ना फाइव यह प्लान दा सेकेंड फाइव यह प्लान बाज मोर इसका एम क्या था नेशनल एन्वल इंकम टू इंक्रीज फाइव परसेंट जो हमारा नेशनल एंकम ता उसको पांच परसेंट तक और जादा बढ़ाना था एडिशनल इंप्लाइमेंट फैसल्टीज फोर 10 मिलियन प्यूपल और जो इंप्लाइमेंट फैसल्टीज थी जो वो 10 मिलियन लोगों तक पहुचाना है रैपिड इंडिस्ट्रिलाइजेशन अबर स्पेस्पिक अटेंशन और दा प्रोड़क्शन आइरन इस्टील और इसमें क्या थ इंपावर्मेंट किसमें देना था पीपल को उनकी इंकम को बढ़ाना था क्योंकि इसका यह था कि 5% तक उनकी इंकम को बढ़ाया जा सके नेक्स्ट हमारी जो ट्रिक है सेकेंड फाइब प्लान के लिए मैंने एक सोटकर बनाया है आपको मद्रास याद रखना है मद्रास स मौनलें बिस मौडल अटोमिक एनरजी कमीशन डुर्गापस स्टील कंपनी टाटा इंस फंडामेंटल रिसर्च रोकेला स्टील कंपनी रैपिड इंडस्टिलाजेशन एग्री कल्चर सोचिलिस्टिक पैटर्न आप सुसाइटी इससे जिन पर फोकस किया गया है उनको मैंन स्ट्रिक से लिखती आया है नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड फाइव एर प्लान की जो कब आया था 1961 से 1966 तक चला था था थार्ड फाइव एर प्लान गिव लार्जर इंपोर्टेंस ऑफ डवलमेंट ऑफ एग्री कल्चर तो इंट्रू प्रोडक्शन मतलब किस पर इंपोर्टेंस इसको दिया गया था एग्री कल्चर पर बट डिव टू टू दा एकोनोमिक थेट कॉस वाई साइनो इंडिया वार नाइंटी सिक्टी टू दा फोकस ऑप कंट्री वास सिफ्टिट टू आड डिफेंस बट इसमें क्या हुआ था एग्री कल्च लेकिन उसमें एक्री कल्च पर फोकस किया गया फेर फोकस कंट्री वास सिफ्टिट डू बिफेंस दू दिफेंस चीज इंटların 1965-1966 इंडिया इंडिया पर रिक्री कल्चर रहेंगे एग्री कल्चर को एज मेजर डिमोग्रेशिब पंचायत इलक्षन वेर कंडुक्टिव और यहां पर मतलब इलक्षन पंचायत इलक्षन कंडुक्टिव किये गये थे थार्ड फाइब यह प्लान में चाइना इंडिया वार इंडो पाकिस्तान वार बोड डाउं द मै mindset टो टूपांट सेवन רेंट behavior था आपकिस्तान इंडिया पाकिस्तान वार भार था उस टाइब पे क्या उन जे प्रूमिनिर स्टीच प्रॉड़क्ट थे उनका रेट वह था मतलब 2.7% वो घट गये थे थर्ड प्लान इनिसियेट विट टोटल आउटलाइन 342 करोर 297 करोर तो स्टेट एंड रेस्ट आप दे सेंटर जो इसमें बजट था उसका कितना था 342 करोर नेक्स्ट हम बात करेंगे इसकी एमकी उनकी जो इन्कृेज थी उसको 5-6% ऐनक्रीज किया जा सकें तो विककम सेलफ सेफिसेंट एंड इनक्रीज अग्रीकल्चर प्रोडक्षं agriculture के production को बढ़ाया जा सके in order to need the need of industry and growing population जो population को need है वो agriculture में product का बढ़ाया जा सके increase major industrial like steel, fuel, chemical इनको भी बढ़ाया जा सके in employment opportunity और जो new employment opportunity थी वो इसमें launch की जा सके next हमारा आएगा fourth five year plan third five year plan के लिए एक shortcut है जिससे side से आप याद सकते हो self reliance क्योंकि जब इसमें बहुर हुआ तो उन्हों ने self reliance agriculture पर focus किया गया था development of industry इस्टील आरेन को भी chemical भी बढ़ावा दिया गया था इसमें next हमारा आएगा fourth five year plan फॉर्थ five year plan कब चला था 1969 से लेकर 1974 तक चला था यह मतलब यह सिर्फ यह पूरे five five year तक चल गया था लेकिन इसमें चलने में बहुत डिफिकल्टी आया थी फॉर्थ five year plan deferred for three year because of operation operation difficulty face the adequate growth of economic इसको चलाने में बहुत problem आ रही थी क्योंकि उस टाइम पर economic power बहुत घड गया था क्योंकि उस टाइम पर वार भी वहा था चाइना से भी हुआ था साइनोबाय हुआ था इस बज़े से इसको चलाने में बहुत डिफिकल्टी आ रही थी टोटल ओप four hundred thirty three point five three crores was the out pay health and family planning in fourth five year plan जो five जो four five year plan था उन्होंने health और family planning के लिए out pay किया था four hundred thirty three point fifty three crores fourth five year plan के health related objectives क्या थे to eradicate communicable disease communicable disease को eradication का मतलब होता है free from world to establish phc in each community deployment block और हमें जो जितने भी community हैं वहाँ पे हमें phc establish करना है एक phc वहाँ पे होना चाहिए family planning program महाँ पे family planning भी प्रोग्राम चला है expand medical nursing education training to paramedical महाँ पे nursing को और paramedical को उनकी training को और बढ़ाया जा सके इस पे focus किया गया next हमारा आएगा fifth five year plan fifth five year plan कब से कब तक चला 1974 से लेके 1978 तक fifth five year plan focus on the employment party elevation and justice किस पे चला focus किस पे किया गया employment पे poetry party में और justice में the plan continue pay attention on self reliance किस पे attention किया गया self reliance पे इन agriculture production and defense agriculture production पे और अपने आपको कैसे defense कर सकते हैं दा मोरार्गी देशाई government टुक ओवर इन ये 1978 फॉलएंग विच प्लान भाज regretted the major objective element the poverty जो हमारी poverty जो भी इंडिया में उसको खतम करना है जी रिलेगेंस रियलिगेशन एंड अटेंड मेंट आप दा सेल्फ रिलेंस नेक्स हमारा आएगा six five year plan जो कब आया कब से कब तक चला 1980 से 1985 तक six five year plan was started on one April 1980 which continued till 31 March 1985 मतलब नाइंटी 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 सी से निस सो पचाशी तक यह चला इसमें यह बताया गया six five year plan M at rapid industrial development इसमें इंडिस्टियल को development किया जा सके specific area of technology और टेक्नलोजी पे भी इसमें development किया गया टेक्नलोजी पे family planning activities geared up with order to prevent over population वहां पे family planning पे भी focus किया गया क्यूंकि वहां over population हो रहा था जिससे की population को हम control कर सके नेक्ष हमारा आएगा general objectives क्या थे इसके to bring down poverty and unemployment rate progressively मतलब कि जो हमारा poverty उसको down किया जा सके और जो हमारी population है उसको control किया सके जिससे की हम जब हमारी population कम होगी तो हमारी poverty भी खतम हो जाएगी poverty saving the development of indigenous source population control policies with small family norms वहीं बताया गया कि हम अगर family को कम करेंगे small family norms तो हमारी population भी control हो जाएगी इस पे मतलब six five year plan पे family planning पे focus किया गया था भार हम फिप्त और शिक्स्त का shortcut भी देख लेते हैं फिप्त का shortcut जो था PSTM पी से poverty eradication शेल से self-reliance टी से 20 प्रोग्राम एम से minimum need program six में क्या था six को कैसे shortcut से याड़ सकते हैं मेल में से हो जाएगा management एसे हो जाएगा agriculture प्रोडक्स प्रोडक्शन आई से हो जाएगा industry प्रोडक्शन एल से हो जाएगा local development इसकी स्टम बात करेंगे seven five year plan की जो कब आया था 1985 से 1990 तक seven five year plan बाज focus on study growth with significant importance of self-reliance and improved efficiency and productivity इस पे मतलब किस पे focus किया गया self-reliance पे और self efficiency पे improve किया जा सकते और उसके productivity को भी improve किया जा सके equality और equality होनी चाहिए हमारे इंडिया में and social justice और जो social justice है वो सही होना चाहिए elements used for distribution benefit the total out pay for health sector बाज 19,000 19092.89 करोर कितना इसके लिए आउट पे किया गया था जो यह लिखा है तीन अजार 352.89 करोर जर्णल objective इसके क्या थे तू सपोर्ड एंड स्पीड अप दा प्रोड़क्ट ओफ इंप्लीमेंट वारियस प्रोग्राम एंड ओब दा वर्ल्ड जो हमारे प्रोड़क्ट थे जो productivity थी efficiency शेव लाइंस थी उसको और जादा स्पीड में प्रोड़क्शन का किया जा सके है फैसल्टीज मेंटिंग दा बेसिक और इसमें टेक्नोलोजी पे भी फोकस किया गया सेवंथ फाइव यर प्लान के बाद हमारा एक एनुवल प्लान आया था उस टाइम पे मतलब फाइव यर प्लान नहीं आया था जो वो टू यर्स का था उसको एनुवल प्लान बोलेंगे देर वर नो फाइव यर प्लान बिट्मिन दा एर नाइनुवल प्लान चला डिव टू डिस्टाइम पे पॉलिटिकल सिचुएशन क्योंकि उस टाइम पे पॉलिटिकल सिचुएशन थी वो डिस्टाइब वो भी थी दा कंट्री हैंड ऑनली एनुवल प्लान फ़ो डए यह 90 सिचσιु चिंडक्र ब्राइब ग्राइब और इंडिया फ्री मार्केट जो टॉक्टर मनमोहन से थे उन्होंने इंडिया के बहुत जादा आटेंसन दिया कि उनको बहुत सारी चीज़ें फ्री मिल सकें बजट अवाउड एकॉनोमिक इंडिया इसके बाद में आया था एट फाइब यर प्लान कब आया था 1992 से लेके 1997 तक एट फाइब प्लान वाज लॉंच स्टार्ट ओन अप्रेल in 1992 with major concern of modern modernizing and industries major component of 8th plan include strengthening of infrastructure check the population growth poverty production and pupils participation प्लान में क्या हुआ था जो अपनी इंडिया को स्ट्रेंथ्रिंग देना था जो प्रोडक्शन थे उनको और जादा बढ़ाना था और जो पॉपलेशन है उनकी ग्रोथ को चेक करना था क्योंकि जो हमारा फाइव सेबंद के बाद में नहीं आया था तो उस टाइम पे जाना खराब हो चुकी थी उसमें बहुत जाना पॉवर्टी आगी थी तो उसमें चेक किया गया पॉपलेशन की ग्रोथ को और दोबारां से फिर इंडिस्टियल प्रोड़क्ट को बढ़ाया गया जर्नल ऑब्जेक्टिव इसके जर्नल ऑब्जेक्टिव क्या थे अचीव यह फुल इंप्लाइमेंट वाइड़ टर्न ऑफ दा कंट्री मतलब लोगों को जॉब दी गई जिससे कि उनको प्रॉपर फाइनेंशियल प्रॉपर उनके पास खतम हो सके उनकी पोवर्टी को अटाया जा सके इसलिए उनको जॉब भी दी गई पॉप फिप्टी टू थर्टी फाइब यह जो फिप्टी टू थर्टी फाइब यह थे जो अनपन लोग थे जो पड़े लिखे नहीं थे उनको इस पे फोकस किया गया उनको एजूकेशन दी गई कंट्रोल पॉपलेशन और फाइमली प्लानिंग के थुरू पॉपलेशन को कंट्रोल किया गया इसके लिए भी मैंने सौटकट बनाया है फाइब प्लानिंग को दो फॉकस किया लिए इसका क्या था इसका क्या था अग्री कल्चर एंड रूरल डबलप्मेंट जो rural area है वहाँ पर agriculture का और development करवाना था, generate adequate employment and eradicate power, और वहाँ पर employment को generate करना था, increase economic growth with stable, मतलब की वहाँ पर economic power बहुत कम थी तो वहाँ पर उसको growth करना था, और ज्यादा वहाँ पर बढ़ाना था, and saving food and nutritional security for all, जो भी जितने भी country के लोग थे, इंडिया के लोग थे, उनको proper food provider और उनकी security, उनको उन्होंने focus किया, provision of basic service like safe drinking water, primary health care, universal primary education, जो ये सारी उनकी basic need थी, जो ब्लेज एरिया की, वहाँ पर इतना ज्यादा development नहीं था, वहाँ पर पानी भी साफ नहीं मिलता था, वहाँ पर education भी नहीं दियाती थी, तो वहाँ पर क्या उन्होंने किया, safe drinking water provide कर वहाँ, primary health care, वहाँ पर लब दी गई और primary education, और primary education उनको free में दी गई, 9-5-air plan का भी एक shortcut है, ESPN, E से हो जागा employment for women, SCST, S से हो जागा 7 basic minimum service, P से हो जागा पंचायत राज institution, primary education public distribution system, and so, जागा nutrition, nutritional security, 9-5-year plan पे इन सारी चीजों पे focus किया गया, 9-9 के बाद हमारा आगा 10-5-year plan, जो 2002 से लेके 2007 तक चला है, effort from economic growth, the 10-5-year plan, जिसमें यहाँ पर क्या economic growth, 10-5-year plan में economic growth करवाया गया, also and the empowering the quality of life of the people, जो people हैं, उनकी life को और जादा बढ़ाया जा सके, क्योंकि उनमें disease ना उनकी life की quality को और जादा बढ़ाया जा सके, इसमें यही हुआ था 10-5-year plan, हम देखेंगे इसके main objective किया थे, reduction in poverty ratio 5% by 2007, जो poverty थी ना जो बहुत जादा लोगों में, तो उसके 5% तक उसका कम किया जा सके ratio, providing gain full high quality employment to additional labor force, वहाँ पे gain किया गया, वहाँ पे job लोगों को दी गया, employment दिया गया, labor, जो labor की थी, वहाँ पे उनको force किया गया, all children to be in enrolled to school and component five year of schooling, वहाँ पे five year, five year के जो बच्चे थे, वहाँ पे उनको free education दी गई, इस पे उन्होंने focus किया गया, reduction of gender gap in literacy and wage rates by at least 50%, जो gender में जैसा होता था कि लोग पहले लड़कियों को school नहीं बेशते थे, लड़के होते थे तो उनको school बेशते थे, इस gender gap को भी उन्होंने कम किया, हटाया, reduction of the decode rate of population growth between 2001 and 2011 to 60.2%, और जो population growth थी, जो उसमें भी उन्होंने कम किया उसको, क्योंकि जब population growth होगी तो हमारा economic system disturb हो जाएगा, इसलिए उन्होंने population को भी control किया, increase the literacy rate to 75% within the plan period, जब यह, मतलब इन्होंने जब 10th 5 year plan चल रहा था, तो उन्होंने इसको increase किया, कितना increase किया, 75%, नेक्स्ट हमारा आएगा 11th 5 year plan, जो कब से कब तक चला, 2007 से 2012 तक 11th 5 year plan चला था हमारा, इसका objective क्या था, to accelerate GDP growth from 8% to 9%, लब यही था, इसका objective यही था, इसकी growth को और बढ़ाया जा सके, कितना percent, 8% से 9% तक और इसको increase किया जा सके, to create 70 million new work opportunity, और जो work opportunity थी, वो 7 million और ज्यादा create किया जा सके, जहां पे लोग work कर सके और economic power उनका ठीक हो सके, to reduce educated unemployment between 5% और उनने education and employment को भी reduce किया 5% तक, to rise real range rate unskilled worker by 20% और उन्होंने जो जिन worker के पास में कोई skill नहीं थी, उनके लिए भी उन्होंने job निकाली, यानि कि 20% उनको उसको भी increase किया, उसे focus किया, attend WHO standards of our quality in all major cities by 2015-2012 तक, जो WHO थे उन्होंने जो human की life है, जो लोगों की life थी, उसकी quality को और ज्यादा improve किया, उसमें standardization लाया उसमें, attention on taking care of all elder person, जो elder person थे, जो older person थे, जिन में उनकी care को लेके और उन पे जादा attention दिया, उसकी और उसे focus किया, जो older person है, उनको कोई भी disease ना हो, अगर हो रही है तो उसको जल्दी से जल्दी care किया जा सके, health related objectives, इसके health related objective क्या थे, reducing maternal mortality rate ratio to 1 per 100 live birth, उनकों में जो maternal mortality rate था, उसको कम करना था, reducing infant mortality rate to 28 per 1000 live birth, और जो infant mortality rate था, उसको भी reduce करना था, reducing total infertility rate to 2 per cent, उन्होंने mortality infertility rate को भी 2 per cent तक कम किया, इस पे कहां पे focus किया गया, इस पे अन्दब human की life पे जादा focus किया गया, next हमारा आगा 12th five year plan, जो मारा last plan था, जो अभी तक चल रहा है, नहीं नहीं नहीं, 2007-2012 तक, इसका गोल क्या था, 12th five year plan का यह देख लेते हैं, increasing green cover by 1 million, जो agriculture था, green cover, green cover का मतलब यहां पे agriculture था, उसको 1 million तक और बढ़ाना था, to reduce emission industry of GPD and in line with target reduction over और agriculture आउट पे for the plan, मतलब यह जो प्लान था, 12th five year plan था, यह सिर्फ agriculture के लिए था, मतलब इन में higher education देना था, इस पे electricity मतलब पूरे ब्लेज में electricity हमें देनी थी, इस पे focus किया, जो mal nutrition था, उसको भी यहां पे उसको cure किया गया और जो safe and clean drinking water भी provide किया गया, करूं साथ है